हलो दोस्तों, चाहे आप student हो या adult person, चाहे आप school में हो या office में, सभी आपको यही कहेंगे morning में जल्दी उठना अच्छा होता है ज्यादा तर successful लोग आगे बढ़ने की वे जल्दी उठते हैं और अपने आपको powerful बनाते हैं अगर आपको जल्दी उठने की फाइदे यानि benefits जानने हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए हाला कि ज्यादा तर लोगों को जल्दी उठने की फाइदे पता होते हैं, फिर भी उन्हें लगता है कि वो जल्दी उठना manage नहीं कर सकते ऐसा करने में उन्हें बहुत difficulty होती है, क्या ये वास्ता में कठीन काम है? सुबह जल्दी उठने के लिए सबसे important चीज जल्दी सोना है हाँ दोस्तों अपने सही सुना, अपने रेगुलर टाइम पर सोए और अगले दिन सुबह जल्दी उठ जाए, यह कुछ दिनों के लिए थोड़ा difficult होगा लेकिन फिर धीरे देरे आपको आदत हो जाएगी चुमकि कल रात आप कम सोए थे, इसलिए आप थोड़ा ठके हैं, यानि टाइड लगेंगे, लेकिन इस ठकान की वज़ए से आपको अपने रेगुलर टाइम से जल्दी सोने में मदद मिलेगी सोने की आदि गंटे पहले ही फोन या लैप्टाउप को यूज करना अवोईड करें जितना आधिक आप उनके सामे रहेंगे, या मेलेटिन के प्रोड़क्शन को काम करेगा और आपके सर्केडेंग रिदम को अफेक्ट करेगा या सामानी रूप से बोडी क्लाउप भी कहते हैं शुरू के कुछ दिनों में आप वाम वाटर से नहा सकते हैं या बेट पर जाने से पहले किताब पढ़ सकते हैं या ओडियो बुक्स सुन सकते हैं यह सब से आपको सोने में मदद मिलेगी एक और इंपोर्टन बात यह है कि आपको अपने अलाम को बेट से दूर रखना चाहिए जिससे आपको अलाम को बन करने के लिए बेट से उठना पड़े हैं अलाम तब पहुचने तक आप उठ जाएंगे और अपने बेट से दूर हो जाएंगे अब अगर आप एक बार उठ गए हो तो फिर स्विच का बटन बन करके वापस सोने मत चले जाएए आपको उठने की पूरी प्रोसेस को फिर से क्यू करना है सिर्फ उठिए स्विच बटन कभी भी न हिट करे और उठकर ठंडे पानी से नहाईए सबसे इंपोर्टन बात यह है कि आपको यह जानना होगा कि आप जल्दी क्यू उठना चाहते हैं एक स्ट्रॉंग विजन के साथ उठे जो आपके गोल्स के लिए जल्दी उठने में मदद करेगा और आपको उसके लिए काम कराएगा कुछ पस्नालेटीज के बारे में सोचने की कोशिश कीजिए उन्हें अपना रोल मॉडल बनाईए उनके जैसे बनने के लिए अपने माइट को वहे जब हम जल्दी उठते हैं तो हमें नीचर, क्वाइटनेस, पीस, यूटिफल संड्राइज देखने के लिए मिलता है और नीचर के साथ इंज्जॉइ भी करते हैं नीचर सबसे अच्छा दोस्त है, सबसे अच्छा डॉक्टर है और सबसे अच्छा फिलोसोफर है यह हमारी लाइफ को खुशियों से बहने में मदद करता है इसलिए उटने के बाद आप एक बड़ा ग्लास पानी पीचे, इससे आपको फिर से नहीं सोने में मदद मिलेगी और एक बड़ा ग्लास पानी पीनी के बाद भी सो जाईए अगर नीच नहीं आई तो आप शियोले उट गये हैं अपने दिन के समय आपको कॉफी, सोडा या एनेजी ड्रिंक्स का भी सेवन कम करना होगा तीन या चार बज़े के बाद कैफेन ना ले इससे के बहतन लीन लेने में मदद मिलेगी सबसे इंपोर्टन पॉइंट यह है कि दिन के दोरान लाप को अवोईट करना चाहिए वास्तव में यह आपकी स्लीव साइकल को एफेक्ट करता है और रात में राइट टेम में सोने में डिफिकल्टी होती है जरुरत से काम आने वाला दोस्त यह सचा दोस्त होता है अपने उस दोस्त की हैल्प लीजी जो सुबह जल्दी उठता है जिससे आप इस प्रोसेस के लिए हैल्प ले सकते हैं वे आपको जल्दी उठने में मदद कर सकते हैं चलिए अब लास्ट टिप्स पर आते हैं, इन सभी को हमें अपनी हैबिट बनाना है, यदि आप इसे कम से कम 21 दिनों तक मैनेज करते हैं, तो यह हैबिट्स बन जाएंगे, और आपको जल्दी उटने के लिए अलाम की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो दोस्तों यह वीडियोज और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करें और को भी अपडेट ना मिस करने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले, धन्यवाद